Hello friends, welcome to India once again. तो आज मैं आपके लिए जो वैकेंसी लेके आया हूँ वो है कृषि वैज्ञानिक चयन मंडल की तरफ से। और कृषि का नाम सुन के आप ये बिल्कुल भी मत समझना कि यहाँ पे एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी जाएगी, ऐसा नहीं है। तो कौन सी एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगी गई है उसके बारे में भी इस वीडियो में मैं बताऊंगा। साथ ही बताऊंगा यहाँ पे कितनी वैकेंसी अवेलेबल है, कौन कौन सी पोस्ट अवेलेबल है, साथ ही एप्लीकेशन फॉर्म कब से स्टार्ट होंगे, लास्ट डेट क्या रहने वाली है, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा। तो इन सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो अभी जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये कृषि वैज्ञानिक मंडल की Official Website है और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो ये पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज में आप यहाँ पे देख सकते हो clearly AO and F and AO exam 2021। तो ये टैब दिया हुआ है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे क्लिक करेंगे तो ये नया पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज में आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो ये पूरी डिटेल दी हुई है इसी वैकेंसी से रिलेटेड, जिसमें यहाँ पे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिया हुआ है। साथ ही और भी डिटेल दी हुई है, रिवाइज शेड्यूल है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। तो चलिए सबसे पहले इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन आ गया। तो ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि कृषि वैज्ञानिक चयन मंडल ने जारी किया है। इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर और फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की पोस्ट अवेलेबल है। दोनों ही ऑफिसर लेवल की पोस्ट है जो कि पे लेवल 10 में आती है और चौवन सौ ग्रेड पे की ये जॉब है, जिसमें स्टार्टिंग बेसिक सैलरी आपकी जो है वो छप्पन हज़ार के आसपास होगी। छप्पन हज़ार सौ रुपये स्टार्टिंग बेसिक सैलरी होगी। साथ ही में आपको सारे अलाउंसेस भी मिलेंगे, यानी कि जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी जो होने वाली है वो लगभग लगभग सत्तर से पचहत्तर हज़ार के आसपास होगी, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। अब कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो तेईस जुलाई से स्टार्ट होंगे, तेईस जुलाई को सुबह ग्यारह बजे से, और जो लास्ट डेट रहेगी एप्लीकेशन फॉर्म की वो तेईस अगस्त रहेगी शाम को पाँच बजे तक। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। और लास्ट डेट फीस पेमेंट के लिए तेईस अगस्त ही रहेगी शाम को पाँच बजे तक। और इसके अलावा जो टीयर वन का एग्जाम है वो दस अक्टूबर यहाँ पे डेट रखी गई है, लेकिन ये डेट रिवाइज हो चुकी है और ये एग्जाम अब तीन अक्टूबर को होने वाला है, यानी कि प्रीपोन्ड हो चुका है। काफ़ी अच्छी बात है। और इसका जो नोटिस है वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, जो कि प्रीपोन्ड करने के लिए जारी किया गया है। साथ ही टीयर टू का एग्जाम अभी डेट जारी नहीं हुई है और इंटरव्यू की भी डेट अभी जारी नहीं हुई है। तो ये है इंपॉर्टेंट डेट्स। अब आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे टोटल वैकेंसीज की। तो यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए चवालीस वैकेंसीज अवेलेबल है। एज पर कैटेगरी उनको यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है। फाइनेंस एंड अकाउंट्स ऑफिसर के लिए इक्कीस वैकेंसी अवेलेबल है और इनको भी यहाँ पे एज पर कैटेगरी डिवाइड कर दिया गया है। तो आप चेकआउट कर लीजिए आपके लिए कितनी वैकेंसीज यहाँ पे अवेलेबल है। अब बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो सबसे पहले एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए बात करेंगे तो यहाँ पे ग्रेजुएशन मांगी गई है, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, मिनिमम 55% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए। और जो लोग फाइनल ईयर में है इस बैचलर डिग्री के, वो भी यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही यहाँ पे कंप्यूटर पे काम करने का नॉलेज आपको होना चाहिए। फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की बात करें तो यहाँ पे भी ग्रेजुएशन मांगी गई है, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम में हो, और मिनिमम 55% मार्क्स के साथ में यहाँ पे होनी चाहिए। और लास्ट ईयर में अगर आप हो तो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और आपको कंप्यूटर पे काम करने का नॉलेज यहाँ पे होना चाहिए।
तो ये बात है। अब डिजायरेबल क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो फाइनेंस एंड अकाउंट्स ऑफिसर के लिए यहाँ पे फाइनेंस, अकाउंटिंग या फिर कॉमर्स में आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। साथ ही प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि सीए है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे और वो भी आपके पास में एक प्लस पॉइंट रहने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो एज लिमिट की यहाँ पे बात करेंगे तो एज लिमिट यहाँ पे दी हुई है 21 साल से 30 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए, जो कि 23 अक्टूबर 2021 से कैलकुलेट की जाएगी। डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो 23 अक्टूबर 2000 से लेके 24 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, तभी भी आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। और ये ऑल इंडिया जॉब है, कोई भी यहाँ पे इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकता है। अब बात करेंगे एप्लीकेशन फीस की, तो एप्लीकेशन फीस में सबसे पहले बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए, तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रखी गई है, जिसमें चार सौ अस्सी रुपये एग्जामिनेशन फीस है और बीस रुपये रजिस्ट्रेशन फीस है। इनके अलावा वुमन कैंडिडेट्स जितने भी है और एस सी एस टी, साथ में person with benchmark disability, इन सब के लिए यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस कुछ भी नहीं है, लेकिन रजिस्ट्रेशन फीस बीस रुपये इनके लगेगी। तो ये है यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए। अब बात करेंगे फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर के लिए, तो जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फीस है, जबकि अदर जितने भी कैटेगरीज है वुमन कैंडिडेट और एस सी एस टी, साथ ही पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, तो इनके लिए यहाँ पे केवल बीस रुपये रजिस्ट्रेशन फीस लगेगी, एग्जामिनेशन फीस यहाँ पे नहीं लगेगी। और अगर आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे आपकी ज़्यादा एप्लीकेशन फीस लगेगी, जिसमें जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए हज़ार रुपये लगेंगे, जबकि वुमेन कैंडिडेट और एस सी एस टी इन सभी के लिए चालीस रुपये टोटल फीस लगेगी अगर आप दोनों पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो। अब बात करेंगे आपको अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे ये Official Website दी हुई है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही ये वेबसाइट मैंने आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दी थी, उसी वेबसाइट पर जाना है और इस वेबसाइट पर तेईस जुलाई से लेकर तेईस अगस्त तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। तो ये है अप्लाई करने का क्राइटेरिया। अब बात करेंगे एग्जाम पैटर्न की, तो tier one exam objective type होगा, जिसमें 200 क्वेश्चन होंगे और तीन घंटे का समय यहाँ पे मिलेगा। इसमें चार सेक्शन होंगे, general knowledge, general intelligence and reasoning ability, arithmetical and numerical ability, language comprehension, English और हिंदी दोनों। तो इसके 50-50 सारे सब्जेक्ट के यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे टीयर टू एग्जाम की। तो जो टीयर टू एग्जाम है उसमें यहाँ पे चार पेपर यहाँ पे होने वाले हैं और चारों ही तीन तीन घंटे के होंगे और ये सारे पेपर डेढ़ सौ डेढ़ सौ मार्क्स के होंगे। टोटल छः सौ मार्क्स का ये टीयर टू एग्जाम होने वाला है। अब आगे बढ़ते हैं, टीयर टू एग्जाम के बाद में यहाँ पे इंटरव्यू होगा और जो इंटरव्यू है वो सौ मार्क्स का होने वाला है और जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी वो सात सौ मार्क्स के आधार पर ही बनेगी। छः सौ मार्क्स टीयर टू के और जो सौ मार्क्स है वो इंटरव्यू के, इनके आधार पे यहाँ पे फाइनल मेरिट लिस्ट बनने वाली है। और यहाँ पे इंटरव्यू का भी स्ट्रक्चर दिया हुआ है कि कौन कौन सी चीज़ के कितने कितने मार्क्स यहाँ पे होने वाले हैं। टोटल हंड्रेड मार्क्स को यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया है इन इन चीज़ों में, जिनमें एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन है और उसके बाद में एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है, general awareness, general knowledge, in depth knowledge of the subject studied और पर्सनैलिटी है, वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स और एप्टीट्यूड एंड सूटेबिलिटी। तो इन सारी कैटेगरी में इस इंटरव्यू को डिवाइड कर दिया गया है टोटल सौ मार्क्स को। आगे यहाँ पे सिलेबस दिया हुआ है टीयर वन का, तो ये सिलेबस भी आप चेकआउट कर सकते हो।
और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, मैंने आपको बता दिया था। साथ ही हमारे टेलीग्राम के चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ से भी आपको ये पीडीएफ और भी बहुत सारे पीडीएफ वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। तो ये है यहाँ पे सिलेबस टीयर वन और टीयर टू का। तो अब हम वापस आ चुके हैं कृषि वैज्ञानिक चयन मंडल की Official Website पे, जहाँ से हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड किया था। और इसी के जस्ट ऊपर यहाँ पे दिखाया जा रहा है ये revise schedule AO and F and AO exam. तो जो एग्जाम की जो डेट रिवाइज हुई है वो यहीं पे है। इसको मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये भी डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन आ गया है। तो ये नोटिस है जो कि टीयर वन के एग्जाम को रिवाइज करने के लिए जारी किया गया है। तो पहले 10 अक्टूबर को जो एग्जाम था वो अब 3 अक्टूबर को होगा, यही इसमें बताया गया है। अब ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको इस वाले लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा जो कि यहाँ पे दिया हुआ है। तो मैं अब इस पर क्लिक करके आपको बताता हूँ। तो ये नया पेज यहाँ पे ओपन हो चुका है, इस पर क्लिक करते ही और इसी पेज से आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, जिसमें यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा, नोटिफिकेशन के लिए यहाँ पे क्लिक करना होगा। तो अब मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करूँगा। तो जैसे ही क्लिक करूँगा ये फॉर्म के लिए यहाँ पे आ चुका है, जिसमें सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, फिर आपको आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल सबमिट करनी होगी, उसके बाद में आपको स्कैन कॉपी फोटोग्राफ की, सिग्नेचर की और लेफ्ट हैंड थंब की, साथ ही अपने आईडी प्रूफ की अपलोड करनी होगी। उसके बाद में फीस पेमेंट करना होगा और उसके बाद में आपका फाइनल एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और उसका प्रिंट आपको ले लेना होगा। तो ये रहेगा यहाँ पे टोटल प्रोसेस जो कि मैंने आपको बता दिया है। इसी वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और रजिस्ट्रेशन आपने ऑलरेडी कर रखा है तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर आप फिल कर देना और डेट ऑफ बर्थ फिल कर देना। उसके बाद में ये यहाँ से आगे का प्रोसेस हो जाएगा। और अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है तो न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके आप न्यू रजिस्ट्रेशन करके रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हो। तो ये रहेगा पूरा प्रोसेस इस वैकेंसी में अप्लाई करने का। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी से रिलेटेड। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सुझाव देना चाहते हो तो इस वीडियो comment बॉक्स में comment कर सकते हो। साथ ही फ्रेंड्स हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी प्रकार गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होते हैं हम आप तक उसकी जानकारी जल्द से जल्द और सही और सटीक जानकारी पहुंचाते हैं, जिससे कि आप किसी भी वैकेंसी से चूके नहीं जिसमें आप एलिजिबल हो। और यही हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य है। Thank you friends, thanks for watching this video.